आईफून में एक बड़ी खामीत र्याफ्ट जिसे एपल ने अभी तक चुपाया रखा जी हाँ मुझे बिल्कुल सही सुन रहे हैं वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया दूस्तों कर लीजिए और साथ में बेल आइक आईफून में एक ऐसी खामी थी जिसको एपल ने कही सालों तक चुपाया रखाया है दू सिस्क्राइब चुटोरियल्स एंड चरन ओन दा नोटिफिकेशन तो गेट नोटिफाइड वेनवर दफ वीडियो अप्लोड एपल ने वैसको बहुत सारी जो है नियू एनिवेश ने में आया तो यह ऐसे इशू नहीं है आईफून सिक्स और सिक्स प्लस ऐसे पून थे जिन्हों ने रेकॉर्ड सेल डिये एपल को मगर एपल ने उस खामी को छुपाई रखा था फूर बीज की रिपोर्ट के मताबिक एपल ने उस मकदमे के लिए जो अदालत में डाकु रखा तो यहां पर मैं यह कहना चाहूँगा कि अगर उन्हों ने उसे अपने सार्फिन से बचाए रखा तो में भी उसकी में बड़ी रीजन यही थी कि आईफून सिक्स और सिक्स प्लस बहुत ज्यादा तराद में सेल हो रहे थे असल में यह मकदमा जो है यह सार्फिन की तरफ से आईफून के मुड़ जाने की वज़ा से जो है अदालत में दायर किया गया था जिसके जवाब में जो आईफून ने अपनी डाकुमेंट्स जमा करवाए थे और उसमें उन्होंने इस बाद का इतराब किया था उसमें उन्होंने बताया कि एपल को पहले से बताता आप इस बारे में क्या सोच आईफून ने इस खामी के होने के बावजूद और पता लगने के बावजूद अपने इस मौडल की जो है से जारी रखी है तो दोस्तों अभी तक इस मकदमे की इसमाद जारी और अगर अभी आप यूस कर रहें आईफून 6 और 6 प्लस तो आप आपको इसका नहीं पता तो मैं आपको दुबारा बता दो कि आपका जो फून है वो बेंड हो सकता है तो अगर आप आईफून 6 और 6 प्लस यूजर है तो इसको इसको यूस कीजिए क्योंकि यह फून अगर आप अपनी ट्रोजल कॉकिट में भी रखते है तो उसमें भी ब है वीडियो देखने का चुक्रिया कमेंट्स में जुरू बताएं का वीडियो आपको लगी कैसी और अगर आपका कोई पेनियन है तो जुरू में रसा शेयर करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्क्राइब करें जो कि आईफून 6 और 6 प्लस यूजर है चैनल को सबस्क सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने के चुक्रिया दौब याद रखेगा अल्लहाफिज